नमस्कार, मैं हूं Rajmohan Tiwari और आप देख रहे हैं Live Bihar. STET अभ्यर्थी लगातार सरकार से नाराज अभी तक चल रहे हैं। अपने मामले को सुलझाने के लिए कभी सरकार के द्वार पर तो कभी विपक्ष के द्वार पर खड़े नजर आ रहे हैं। आज सुबह सुबह ही ये खबर हमें मिली थी कि STET महिला अभ्यर्थी आज पहुंची थी नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से मिलने, जहां पर वो अपनी समस्याओं को रखना चाह रही थी और उनको भरोसा था कि सरकार तो उनके साथ नहीं है, सरकार ने तो उनके खिलाफ ही कदम बढ़ा दिए हैं, तो ऐसे में नेता प्रतिपक्ष ही अब उनके एकमात्र भरोसा है। हालांकि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव यहां पर उपस्थित नहीं हैं, दिल्ली चले गए हैं। ऐसे में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से ये STET महिला अभ्यर्थी नहीं मिल पाई, तो अब ये पहुंच गई हैं राजद कार्यालय। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि राजद के प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh के साथ इनकी बातचीत हुई है और इन्होंने अपनी समस्या रखी है। दरअसल इन महिला अभ्यर्थियों की समस्या है कि जनरल कोटे को दो हज़ार ग्यारह में 45% मार्क्स पर इन्हें पास घोषित किया गया था, लेकिन इस बार जो 2019 की STET का रिजल्ट जारी किया गया उनमें ये आरक्षण का लाभ इन्हें नहीं मिला है और इसी के लिए ये लगातार अपना संघर्ष कर रही हैं। नीतीश सरकार महिलाओं की सशक्तिकरण की बात कहती है, इनका ये कहना है कि नीतीश सरकार हमेशा महिलाओं के सशक्तिकरण की बात कहती है, लेकिन बात जब ग्राउंड लेवल की आती है तो ऐसा कुछ नज़र नहीं आता है। सरकार की विज्ञप्ति में गलती सरकार का मानना है कि थी, लेकिन अब जब सरकार एक बार इन्हें भरोसा दिलाती है कि उनकी जो समस्याएं हैं उसे सुलझाया जाएगा, वहीं अब जब ये शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी से मुलाकात कर रही हैं तो पहले तो शिक्षा मंत्री अब इनसे मुलाकात ही नहीं कर रहे हैं। समस्याओं को सुलझाने की आश्वासन तो देना अब दूर की बात है, वो पहले ही होता था। अब क्या सरकार चाहती है क्या नहीं चाहती है, इस पर अब ये असमंजस की स्थिति में बने हुए हैं और इसीलिए अब ये विपक्ष के द्वार पर खड़े हैं। क्या नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव इनकी समस्याओं को सुलझा पाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। बहुत जल्द बिहार में मानसून सत्र भी शुरू होने वाला है और उम्मीद यही जताई जा रही है कि मानसून सत्र में STET अभ्यर्थियों की समस्या एक बड़ा मुद्दा बनने वाली है। अब इंतज़ार करना होगा उस सत्र का और तेजस्वी यादव के बिहार आने का। बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक जरूर करें।